Hello friends, welcome back to my channel Divya Help Kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी तरीके से आप अपने बालों को स्पीड में कैसे बढ़ा सकते हो और बहुत ही ईजी तरीके से, इंस्टेंट तरीके से ग्रोथ कैसे दिलवा सकते हो बालों की, वो बताऊँगी। तो प्लीज़ अभी तक जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी मेरी वीडियोज़ होंगी ना उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएंगी। ये रेमेडी बहुत ही अच्छी और बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है, तो आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा इसको। और ये जितनी दिखने में अच्छी लग रही है ना, उससे कई ज़्यादा मतलब ये यूज़ करने के बाद अच्छी लगेगी। मतलब आपके आपको जैसे मैंने वीडियो में बाल दिखाए ना, उसी तरीके से आपके बाल हो जाएंगे। तो जैसे वो देखने में अच्छे लग रहे थे ना, उसी तरीके से आपके अगर खुद ब खुद अपने बाल हो जाएंगे ना आपके पर्सनली, तो आपको खुद ब खुद बहुत ही अच्छा लगेगा। तो इसीलिए ये रेमेडी बनाने में आज आपको बताती हूँ, बनाना बताती हूँ। बहुत ही ईजी और बहुत ही इंस्टेंट वे में आप इसको बना सकते हो। तो सबसे पहले इस तरीके से मैंने प्याज ले रखे हैं। तो प्याज आपको इस तरीके से ले लेना है। प्याज़ों को सबसे पहले तो आपको क्या करना है, जो ऊपर का छिलका है ना उसको काट लेना है। और प्याज मैं आपको बता देती हूँ कि बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है और बालों को बढ़ाने में बहुत ही अच्छा मदद करता है और साथ साथ में बालों को काला भी करता है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो, मैं इसका जो ऊपर का छिलका है ना उसको हटा लूँगी। तो आपको इस तरीके से ऊपर के छिलके को हटा लेना है। बहुत ही ईजी, बहुत ही इंस्टेंट रेमेडी है, तो ट्राई ज़रूर एक बार कीजिएगा, आपको रिजल्ट अच्छा और बहुत ही सौ परसेंट देखने को ही मिलेगा। तो इस तरीके से सबसे पहले आपको प्याज का छिलका उतार लेना है। तो मैंने प्याज का छिलका उतार लिया, आप ये देख सकते हो। तो प्याज का छिलका उतारने के बाद आपको क्या करना है मैं बता दे बता देती हूँ। तो इस तरीके से आपको ना प्याज को सबसे पहले तो जो ये इस तरीके से आपको पहले धुल लेना है प्याज को अच्छी तरीके से, और फिर ग्रेटर की मदद से आपको इसको ग्रेट कर लेना है। मतलब जो कद्दूकस करने वाला होता है ना, उसकी मदद से आपको इसको कद्दूकस कर लेना है, ताकि जो इसका प्योरी निकल सके ना, वो बहुत ही ईजी तरीके से आप निकाल सको, जो जूस है ना वो निकाल सको। तो अच्छी तरीके से इसको कद्दूकस कर लेंगे। और जिस तरीके से आप अदरक का रस निकालते हो ना, उसी तरीके से आपको प्याज का रस भी निकालना है। और प्याज बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है, बालों को बढ़ाता है अच्छे तरीके से और बालों को सॉफ्ट भी करता है। तो जिसके बाल नहीं बढ़ते हैं ना, मतलब बिल्कुल भी नहीं बढ़ रहे हैं ना, तो ये रेमेडी ट्राई कर सकता है। तो अच्छे तरीके से कद्दूकस कर लेंगे इसको। और प्लीज़ अभी तक जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी मेरी वीडियोज़ होंगी ना उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएंगी। तो इस तरीके से अच्छे तरीके से आपको प्याज को कद्दूकस कर लेना है। तो मैं इस तरीके से कद्दूकस कर रही हूँ। प्याज नॉर्मली आपको ये तो लगाना ही है, साथ साथ में आपको कुछ चीज़ें और भी मैं बता देती हूँ। जैसे आपको बालों को हमेशा सुलझा कर रखना है, ऐसे नहीं कि आप उलझे हुए बाल रख रहे हो। मैं गर्ल्स के लिए स्पेशली बोल रही हूँ, बॉयज़ के तो क्या ही उलझेंगे, उनके तो पहले ही छोटे रहते हैं। बट जिन गर्ल्स के बाल लंबे रहते हैं ना, उनको मैं बताती हूँ। तो अगर आपको और भी बढ़ाना है तो बालों को सुलझा कर रखिए, जूड़ा बना के रखिए। जूड़ा भी ऐसे नहीं कि आप बना रहे हो नॉर्मली, नहीं, आपको गूँथ कर और फिर आप जूड़ा बना सकते हो। गूँथी हुई चोटी आपको बनानी है नॉर्मली, क्योंकि गुथी हुई चोटी बनाने से बाल स्पीड से बढ़ते हैं और बालों को बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से, मतलब बालों में कोई भी डैमेज भी नहीं आता है अगर आप ऐसे चोटी बना के रखते हो। बट खुले बाल नॉर्मली टूटते भी ज़्यादा हैं, झड़ते भी ज़्यादा हैं, और ये थोड़ा सा आपके बाल ड्राई होने की भी प्रॉब्लम ज़्यादा रहती है। तेल लगाना है तो लगा सकते हो, नहीं तो नॉर्मली बिना तेल के भी आप रह सकते हो ये रेमेडी लगाने के बाद, क्योंकि इसमें मैं तेल यूज़ करने वाली हूँ। हफ्ते में केवल आपको दो बार ही तेल का ट्राई करना है, यूज़ करना है।
तो इस तरीके से अच्छी तरीके से आपको प्याज का जो रस है ना वो अच्छी तरीके से इससे निकाल लेना है। तो ये बहुत ही ईजी, मेरे लिए तो बहुत ही ईजी वे है प्याज का रस निकालने के लिए, क्योंकि अगर आप कद्दूकस भी करोगे ना नॉर्मली मिक्सी से आप अगर पीसोगे तो मिक्सी को धुलना पड़ेगा, इसको धुलना पड़ेगा, वो झंझट करना पड़ेगा। बट इस तरीके से प्याज का नेचुरल रस आपको दो मिनट में ही मिल जाता है। तो इस तरीके से प्याज का रस ले लेना है सबसे पहले आपको, और अब इसमें हम कुछ तेल डाल देंगे। तो नॉर्मली आपको प्याज वैसे नहीं लगाना है बालों में, मैं आपको बता देती हूँ। स्काल्प में वैसे लगाऊँगी तो, तो प्याज से आपके जलन स्टार्ट हो सकती है, तो उस चीज़ के लिए भी आपको ध्यान रखना है। तो इसमें सबसे पहले नारियल का तेल डालेंगे। नारियल का तेल बालों को शाइनी बनाता है। इस तरीके से सरसों का तेल ऐड करेंगे। सरसों का तेल आपके बालों को काला करेगा और मजबूत बनाएगा। और अभी सर्दियाँ भी आने वाली है ना, तो ये रेमेडी आपके लिए बहुत ही अच्छी होने वाली है। मतलब इसको बालों में लगाओगे ना तो ज़्यादा स्पीड से काम करेगी। तो अच्छी तरीके से प्याज के पानी में दोनों ही चीज़ों को मिक्स कर लेना। और अब इसका क्या करना है मैं बता देती हूँ आपको, टेंशन लेने की कोई ज़रूरत है ही नहीं जब तक मैं आपके साथ हूँ तब तक। तो आपको क्या करना है, इसको आपको जड़ में लगाना है। मतलब पहले आपको बालों को सुलझा लेना है पूरे अच्छे तरीके से, फिर आपको क्या करना है, एक एक लेयर लेके आपको जड़ में इसको अच्छे तरीके से लगाना है। जो स्कार्फ बोलते हो ना आप, उसमें लगाना है आपको। ऐसा नहीं कि आप नीचे नीचे तेल लगा रहे हो, ऊपर सर में तो लगा ही नहीं तेल। तो आपको इस तरीके से टैप टैप करके आपको अच्छी तरीके से मसाज करनी है पूरे सर की। और फिर मसाज करने के बाद क्या करना है मैं बता, बता देती हूँ। तो आपको रात को मसाज कर लेनी है, नॉर्मली सो जाओ आप, फिर चाहे आप ज़्यादा तेल इतना मत लगा लीजिएगा कि आप सो तो आपके मतलब बिस्तरों पे ही लग जाए, जिसको आप नॉर्मली आप अगर सोओगे तो आपके बिस्तरों पे नहीं लगे, इतना आपको नहीं लगाना है। बट नॉर्मली अगर आपको बेड वेड पे नहीं लगी, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। तो आपको थोड़ा थोड़ा बस जड़ों में ज़्यादा लगाना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है, फोकस ज़्यादा देना है। और फिर आपको सुबह आप उठो ना तो आपको बाल वॉश कर लेना। तो हफ्ते में दो बार कीजिएगा ट्राई, बहुत ही अच्छे रिजल्ट इसके देखने को मिलते हैं। हमें थोड़ी सी अभी गला ख़राब हो रहा है, तो अगर आपको आवाज़ नहीं आ रही है सही से तो मैं आपके आपको उस चीज़ के लिए माफ़ी चाहूँगी। वीडियो में कुछ भी समझ में नहीं आया तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। और नारियल तेल से आपके बाल स्पीड से बढ़ते हैं, मैं आपको बता देती हूँ ये। तो ये रेमेडी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, हफ्ते में दो बार ट्राई करनी है। और ट्राई करने के बाद आपको बालों को वॉश भी करना है, फिर आप देखिएगा कितने शाइन और कितने सिल्की हो जाएंगे आपके बाल। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, thank you.